Hello hello hello, mic check mic check. आवाज आ रही है क्या बच्चे लोग? एक बार मेरे को जरा बता दीजिए, आवाज आ रही है क्या? Good evening, good evening, good evening बच्चे लोग, गुड इवनिंग। क्या हाल है सबके? अरे क्या हाल है सबके, जल्दी जल्दी बताओ, कैसे हैं सब लोग? एक दिन में मेरे को भूल तो नहीं गए कहीं? कल मेरी क्लास नहीं हुई, खत्म हो गया था, तो एक दिन में मेरे को भूल तो नहीं गए? अच्छा आवाज वगैरह क्लियर है क्या सब? एक बार पहले वो बता दो, फिर अपन बातचीत करते हैं यार थोड़ी सी। पूरे एक दिन बाद मैं तुम लोगों से मिल रहा हूँ। सारे भक्त लोग आ चुके हैं, तो सारे भक्तों को मेरे तरफ से हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण, जय श्री श्याम, जय श्री राम। टोटल 33 करोड़ देवी देवता है, उनकी जय। ठीक है, मतलब इतने प्यारे भक्ति, भक्ति वाले बच्चे हैं, मतलब क्या बोलूं मैं। चलो आ जाओ फटाफट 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 बुलाओ सबको। और जैसे जैसे आते जा रहे हो आपको मालूम है क्या करना पड़ता है, ठीक है ना? आप अपने लोगों को मालूम है क्या करना पड़ता है। जैसे जैसे आते जा रहे हैं लाइक करके बताते जाए कि सर हम आ गए सर, लाइक करो और पता चले हमको। और हमारे अगर एफर्ट्स आपको अच्छे लगते हो तो बढ़िया। क्लियर है सर आवाज? सर आपको कैसे भूल सकते हैं कोड ऑफ टैक्स? अरे अरे इतनी बड़ी बड़ी बातें मत करो सर, आप हमारी जान। अरे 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 भाई इतना खतरनाक। नो सर नहीं भूलेंगे, मस्त लग रहे हो सर, मस्त लग रहा है। अच्छा नहीं, नोट्स अलग है मिश्रा काजल, और जो प्रिंट आपको मिल रहे हैं वो रिवीजन नोट्स है, ठीक है ना? तो उससे भी काम आपका हो जाएगा वैसे तो। सर आपको कैसे भूल सकते हैं हमारे नालायक हो तुम लोग। चलो आओ फटाफट फटाफट बुलाओ एक बार, सो that फिर आज हम एक नया सब्जेक्ट, एक नया सब्जेक्ट क्या करें आपके सामने स्टार्ट करें। मतलब नए सब्जेक्ट की आज हम रिवीजन जो है स्टार्ट करेंगे। रिवीजन बोलने के लिए रहती है, तुमको मालूम है कि तुम्हारा भाई रिवीजन में भी रेगुलर जैसे ही पढ़ाता है, ठीक है ना? मतलब हाँ थोड़ा बहुत फर्क होता है, लेकिन रिवीजन में भी तुम्हारा भाई उतने ही एफर्ट डालेगा तुम लोगों के साथ, उतने ही तुम्हारे दिमाग में बैठाने की कोशिश करेगा सारी चीजों को। बट हमेशा की तरह एक चीज मैं मांगता हूं तुम लोगों से, वो है तुम्हारा साथ। तुम लोग अगर साथ में हो तो कोई टेंशन ही नहीं है। अच्छा सर नोट्स वगैरह के बारे में कुछ बता दो। भाई देखो एडमिन सर ना, एडमिन सर ने आपके लिए ऑलरेडी चैट सेक्शन में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाली हुई है, वहां जाओ क्लिक करो और निकाल लो नोट्स, ठीक है ना? जाओ पहले वहां पे फटाफट लिंक पे क्लिक करो और वहां से नोट्स निकाल लो, और नोट्स निकालने के बाद पता चल जाएगा। अरे मेरा बर्थडे तो गया, पिछले महीने ही था मेरा बर्थडे, मार्च महीने में आता भाऊ। <clears throat> मेरा बर्थडे तो गया, खत्म, फिनिश।
Good evening sir, love you sir from many days. अरे थैंक यू दानिश भाई। चलिए आइए फटाफट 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 आते जाइए और बुलाइए सबको। चलिए भाई साहब, अच्छा सर आज हम कौन से सब्जेक्ट की बात करने वाले हैं? सर आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही बढ़िया सब्जेक्ट, आपका फेवरेट सब्जेक्ट, ठीक है ना। और नहीं भी फेवरेट होगा तो मैं बोलते तो फेवरेट बना दूंगा मैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो गाइस हम आज बात करेंगे आपके बिजनेस एनवायरनमेंट वाले सब्जेक्ट की। मैं एक बार कुछ चीजें वापस से रिपीट करना पसंद करूंगा, ठीक है ना। भले ही कुछ लोगों ने सुन रखी होंगी, तुम लोग वापस से सुनो नालायक को, तो अगर कोई नए बच्चे भी आए हैं तो उन लोगों को भी सारी चीजों का ओवरव्यू मिलेगा, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो यहाँ से भी देखना स्टार्ट करते हैं, तो भाई कोई टेंशन की बात नहीं है, तुम यहाँ से भी देखते हो तो भी तुम्हारी चीजें कवर हो जाएंगी, तुमको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल यहाँ पे मैं हर चीज कवर करवाऊंगा, ठीक है। सो भाई साहब आपका जो सब्जेक्ट है वो है इकोनॉमिक्स, वो क्या है? इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस एनवायरनमेंट, ठीक है ना। तो इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस एनवायरनमेंट ये आपके सब्जेक्ट का नाम है, इसको हम शॉर्ट में बोल देते हैं इको और बिजनेस एनवायरनमेंट। तो इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस एनवायरनमेंट ये आपके सब्जेक्ट का नाम है। इसके अंदर भाई दो बाइफर्केशन है, आपको मजे की बात बता देता हूं, जहां तक हो सकता है आपको प्रवीण सर ने बताए भी होंगे सर, फिर भी मैं बता दे रहा हूं दोबारा से। सर जो इकोनॉमिक्स है ना सर, सर वो है 25 नंबर का, और सर जो बिजनेस एनवायरनमेंट है ना सर, सर वो है अगेन 25 नंबर का। सर आधा आधा का वेटेज है, तो जितना बड़ा तुमको इकोनॉमिक्स पढ़ना है वहां से पढ़ के भी तुमको 25 नंबर के ही क्वेश्चन आने वाले हैं। और ये जो बिजनेस एनवायरनमेंट जो छोटा है लेकिन बहुत मजेदार है, बहुत प्यारा है, इसको पढ़ने के बाद भी तुम्हारे 25 नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं। और यहाँ पे हमारा टारगेट हमेशा की जैसे रहता है 25 में से 25, नहीं तो गिरी गिरी हालत में 23, ठीक है ना। 22, 23 तो मिनिमम हमको ये सब्जेक्ट बिजनेस एनवायरनमेंट में क्या करना है, स्कोर करना है। नहीं अलग अलग स्कोर नहीं आता है, टोटलिटी में स्कोर आता है दोनों का मिला के, लेकिन 25 क्वेश्चन में से हम चाहते हैं कि हमारे 22 क्वेश्चन, 22 मार्क्स हमको आ जाए, 22, 23 मिनिमम। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे एक एक वर्ड एक एक लाइन के ऊपर क्या करते हैं, फोकस करते हैं। और यहाँ पे मजे क्या पता है कि आपको, आपको मजा पता है क्या इसका मजा? ये मैं चैट नहीं देख रहा हूँ अभी, नालायक। बर्थडे है क्या किसी का आज? बर्थडे है लगता है आज किसी का। Many many happy returns of the day Alfiya, happy birthday बच्चा, आपको मेरी तरफ से और CSCARTINDIA की टीम की तरफ से।
यार ये तुम ना इधर उधर की अकेडमी वालों का नाम मत लिया करो यार, मेरे को नहीं पसंद है यार, मेरे को नहीं पसंद है, पता है, है ना। अपना तो वही मानना है, तुमको मालूम है हमेशा की तरह पुराने वाली बात, अपन तो पुराने ख्यालों के लोग हैं, खासकर तुमको ऐसा लगता होगा सर अपन तो ये मानते हैं भाई काम करते जाओ, बोलने दो इसको जो बोलना है, क्या फर्क पड़ रहा है, जनता अपने आप टैलेंटेड है। लोग बोलते राहुल गांधी ने निकाल दिया, बोले आलू निकाल दिया, सॉरी सोना कुछ बना रहा है, बोले आलू से सोना बनाएगा, कुछ तो भी राहुल गांधी ने बोला था, मानने वाले ने तो वो भी लोगों ने वो भी बात मान लिए थे, सही थी क्या, इसमें क्या है, लोगों का काम है बोलना, बोलते रहते उनको। बच्चे बोलते सबका नाम गलत लेते हैं सर, मेरे वो नाम बोलने की वो है गलती आती है मेरे को, बस प्यार है मेरा तुम्हारा वो नहीं दिखेगा तुमको, नालायक को नाम गलत बोलते तुमको टेंशन आ गई, नालायक बच्चे एक नंबर के। तो क्या है बिजनेस एनवायरनमेंट जो है वो आपका कितने नंबर का है, 25 नंबर का है। और मजे की बात, ये 25 नंबर के लिए आपको पढ़ने हैं सिर्फ 3 चैप्टर, ओनली एंड ओनली 3 चैप्टर। उसमें से भी ये जो आखिरी वाला चैप्टर है ना, ये ऑलरेडी हम करंट अफेयर में इसका मेजोरिटी पोर्शन पढ़ चुके हैं, यानी बोलने के लिए ये ऑलरेडी हम करंट अफेयर में पढ़ चुके हैं, इसका मेजोरिटी पोर्शन अभी परसों खत्म किए। तो कायदे से तो इसके अंदर हमको दो ही चैप्टर डिटेल में पढ़ने हैं, तीसरे चैप्टर का तो सिर्फ थोड़ा सा ही पार्ट हमको यहाँ पढ़ना पड़ता है, बाकी तो ऑलरेडी हम करंट अफेयर में पढ़ चुके हैं। अब तुम खुद सोच के देखो, इतना कम है और नंबर है 25, तो क्या हम 25 नहीं ला सकते? तुम बताओ क्या हम 25 में से 25 या 24 23 नहीं ला सकते? अरे बिल्कुल आराम से ला सकते हो गाइस। इकोनॉमिक्स में इतना करने के लिए आपको 6 चैप्टर से आई सपोज, नहीं 5 चैप्टर से आई सपोज इकोनॉमिक्स में आपके वो 5 चैप्टर पढ़ने पड़ते हैं। इसमें 3, तीसरे में भी एक जो चैप्टर है थर्ड वाला जो अभी हमने करंट अफेयर में रिसेंट में पढ़े होंगे उसके बारे में डिस्कशन है, तो मतलब वो भी क्या ही इसके अंदर देखना हो तो ऑलरेडी हम पढ़े हुए, बट फिर भी हम पढ़ेंगे, लेकिन स्टिल बता रहा हूं कि ये कंटेंट बहुत कम है और ये कंटेंट पढ़ने में आपको घर में मजा नहीं आएगी, मेरी गारंटी है। इसीलिए मैं बोलूंगा कि तुम लाइव अगर यहाँ पे आके अटेंड करोगे तो तुमको पढ़ने में क्या आएंगी, बहुत मजा आएंगी। और मेरी गारंटी है कि अगर तुमने ढंग से लाइव अटेंड करे ना ये बिजनेस एनवायरनमेंट की बैच, तो तुम्हारे दिमाग में एक एक वर्ड मैं बैठा दूंगा। और लास्ट इसके ऊपर मजे की बात पता है कि क्या है, इसमें कुछ बाहर से नहीं आता, वो करंट अफेयर है जिसके अंदर हो सकता है मॉड्यूल में आए, कोई बुलेटिन से आए, कभी इससे आए, कभी उससे आए, वहां हमको सारे करंट अफेयर पढ़ने पड़ते। यहां तो भाई जो छप गया वो छप गया, इसमें से ही आने वाला है। मतलब जो हम क्लास में पढ़ेंगे वही चीजें वो तुमको पूछेंगे पेपर में, और कुछ है ही नहीं इसके अंदर खास। 2-3 क्वेश्चन एक्स्ट्रा होंगे तो वो भी इसी से रिलेटेड ही होंगे। सो मजे की बात, इसके अंदर जो भी आता है वो ऐसा कुछ खास बाहर से नहीं आता, हम सारी चीजें यहाँ पे कवर करेंगे। क्लियर?
क्लियर होगी बात? चलिए, तो टोटल आपका पेपर आता है बिजनेस एनवायरनमेंट का 25 नंबर का। कितने नंबर का आता है मेरे बच्चा? 25 नंबर का। क्लियर? तो 25 नंबर का जो पेपर है वो हमको अभी स्टडी करना है। उसमें सबसे पहला हम लोग चैप्टर स्टार्ट करते हैं एंटीप्रेन्योरशिप सिनेरियो। एंटीप्रेन्योरशिप सिनेरियो, समझ में आई बात? अच्छा, एक कुछ कुछ डाउट दिमाग में रहते हैं बच्चों के, खासकर इकोनॉमिक्स और बिजनेस एनवायरनमेंट को लेके, कि सर बिजनेस एनवायरनमेंट और इकोनॉमिक्स का जो आपने पेपर बोले 50 नंबर्स का है ना, ये टोटल 50 नंबर्स का पेपर है, तो ये 50 में से हमको मार्क्स लाने रहेंगे ना? यस, मतलब अगर आपने बिजनेस एनवायरनमेंट में पूरे मार्क्स ला लिए मान लो एग्जाम्पल के लिए, या एक पूरे मतलब आपने पूरे पासिंग मार्क्स बिजनेस एनवायरनमेंट में भी ला लिए तो भी आप पास माने जाओगे। ऐसा आपको अलग अलग स्कोर करने की जरूरत नहीं है। तो आउट ऑफ टोटल 50 मार्क्स ही आपको क्या करना है बच्चा मेरे, स्कोर करना है। ठीक है। सो क्या हम तैयार है एंटीप्रेन्योरशिप सिनेरियो चालू करने के लिए? एंटरप्रेन्योरशिप सिनेरियो जिसको हम बोलते हैं एंटीप्रेन्योरशिप सिनेरियो, क्या हम तैयार है? मेरे को एक बार चैट में सारे लोग बता देंगे प्लीज। क्लियर? चलो आ जाओ फटाफट। मोहित बिल्कुल मिलेंगे भाई, मोहित पालीवाल क्यों नहीं मिलेंगे मेरे को बताओ। क्या बच्चे लोग साथ में है मेरे, एक बार मेरे को बता दो जल्दी जल्दी मेरे को बता दो सो that हम चालू करें। और चैट के रूल मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ गाइस, मैं चैट तभी देखूंगा जब मैं खुद बोलूंगा कि डाउट है कोई, तो आप मेरे को डाउट चैट में पूछोगे तब मैं आपकी चैट पढ़ पाऊंगा, ठीक है ना। बीच में आपकी चैट पढ़ना थोड़ा ना मेरे लिए क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा, ठीक है ना। तो बीच बीच में मैं नहीं पढ़ूंगा, जब मैं बोलूंगा डाउट है आप बता देना डाउट है तो तब मैं आपका डाउट आंसर पूरा करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात आती है कि what is the meaning of entrepreneur. Entrepreneurship scenario पढ़ने के पहले दिमाग में ये क्वेश्चन आ जाता है कि सर एंटरप्रेन्योर मतलब क्या, what is the meaning of entrepreneur? क्या ये एंटरप्रेन्योर का मतलब एक बिजनेसमैन होता है, या बिजनेसमैन और एंटरप्रेन्योर में कोई डिफरेंस है? नहीं, आप हमको बताओ सर, एंटरप्रेन्योर का मतलब क्या बिजनेसमैन होता है, या एंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन में कोई डिफरेंस है? देखो, आप अगर किताबी भाषा की बात करोगे तो किताबी भाषा में कोई खास डिफरेंस नहीं है, बट अगर मैं आपको थोड़ा डेप्थ में जाके बताऊं तो yes, there is a difference between an entrepreneur and a businessman. Businessman मतलब वो ओल्ड स्कूल वाले जो लोग होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि बिजनेस करने का मतलब होता है माल खरीद के माल बेचना, हमने माल खरीदा, माल बनाया और बेचा, ये अगर बिजनेस है, ठीक है ना, ऐसा लोगों को लगता है। हाँ ये बिजनेस है, कौन मना कर रहा है, लेकिन एंटरप्रेन्योर समथिंग डिफरेंट लेके आते हैं यहाँ पे। मैं जो हमेशा एक एग्जांपल अपने दिमाग में आपको देता हूं, वो देता हूं एक वाटरमेलन का।
कि वो वाटरमेलन को एक बंदा खरीद के दस टेन रुपीज का वाटरमेलन एक बंदे ने लेके आया। ध्यान से सुनना प्लीज, डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला स्टार्टिंग में। सर मैं आपको पूछता हूं कि मेरे पास वाटरमेलन है, ठीक है ना, ये वाटरमेलन अपन ने परचेस करा, इसकी कॉस्ट है टेन रुपीज। कितने में परचेस करा ये? टेन रुपीज इसकी कॉस्ट है। कॉस्ट बोल सकते हो या इसको आप क्या बोल सकते हो, परचेस प्राइस। मैं आपको पूछना चाहता हूं कि आप मेरे को आंसर करो कि आप ये टेन रुपीज के वाटरमेलन से, एक टेन रुपीज के एक वाटरमेलन से आप कितने रुपए कमा सकते हो और क्या-क्या इसमें डिफरेंट चीजें लाके आप इसको बेच सकते हो। हाँ पुराना एग्जांपल है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ये टेन रुपीज के वाटरमेलन को आप कितने रुपए में बेच सकते हो, मैक्सिमम आप इसको कितने रुपए इस वाटरमेलन से कमा सकते हो। कुछ तो कुछ सोचो, कुछ क्रिएटिव, कुछ नया, कुछ इनोवेटिव सोचो और मेरे को तुम चैट में बताओ, बताओ मेरे को फटाफट। सर बच्चे लोग सीधा पहुंच गए पांच सौ रुपए में बेचेंगे बोले वाटरमेलन का केक। एक बच्चा तो मतलब भाई भाई मतलब सल्यूट, डायरेक्ट एक बच्चा लिखता बोले तुम फालतू बातें छोड़ो, बोले हम डायरेक्ट वाटरमेलन का केक बना के बेचेंगे। क्या इनोवेटिव आइडिया है। खैर वो पॉइंट छोड़ो, मुद्दा ये है कोई बंदा बोलेगा सर मैं इसको सेल करूंगा ट्वेंटी रुपीज में, मैंने टेन रुपीज का लेके आया, ट्वेंटी में बेचा, टेन रुपीज कमाया। कोई बंदा बोलेगा कि मैं इसको सेल करूंगा फिफ्टी रुपीज में, मैं इसकी वाटरमेलन कटिंग करके बेचूंगा, इसकी चाट बेचूंगा बना बना के, ठीक है ना। कोई बंदा बोलेगा कि मैं इसको सेल करूंगा हंड्रेड रुपीज में, इसका जूस निकाल के। बट एक बंदा बोलता है कि मैं इसको सेल करूंगा फोर फिफ्टी में, ठीक है ना। यहां पे मैं क्या करूंगा, ये वाटरमेलन का एक बनाऊंगा शेक जूस, उसमें एक डालूंगा ऐसी डंडी, ऊपर से लगाऊंगा। मेरी मेरी ड्राइंग बहुत गंदी है, है ना, तो प्लीज उस पर हंसना मत, ये हंसना मत रे नालायक, हंस रहे वहां पे। ये देखो एक बंदे ने यहाँ पे बना दिया वाटरमेलन जूस, ऊपर लगा दिया ऐसा एक वाटरमेलन कटिंग करके, ठीक है ना, और इसका नाम रख दिया वर्जिन मेलन।
क्या नाम रख दिया इसका? वर्जिन मेलन। और इसको बेच रहा है साढ़े चार सौ में, बिकता है भाई फिर भी। क्यों? वर्जिन मोजिटो पीते ना, नींबू पानी, और क्या रहती हो, नींबू पानी तो रहता हो और क्या रहता हो, फालतू की बात है। मैं होटल में जाता वर्जिन मोजिटो लेके आओ बोलते, मतलब मेरा कोई दोस्त पीता ना वर्जिन मोजिटो, मैं बोलता भाई मैं शेयरिंग नहीं करूंगा कॉन्ट्री वॉन्ट्री है, अपन कॉन्ट्री नहीं करेंगे इसमें। अबे तू घर पे जा, नींबू नींबू पानी पी, वर्जिन मोजिटो पीता वहां पे जाके। वैसे ही मैंने इसका वर्जिन मेलन नाम रख दिया और इसको बेच दिया कितने में, साढ़े चार सौ रुपए में। So what is my point? My point is that कि टेन रुपीज का वाटरमेलन ट्वेंटी में भी बिक सकता है, फिफ्टी में भी, हंड्रेड में भी और फोर फिफ्टी में भी बिक सकता है। It depends कि आप एक बिजनेसमैन के एंगल से सोच रहे हो या एंटरप्रेन्योर के एंगल से सोच रहे हो। एंटरप्रेन्योर कौन होता है? एंटरप्रेन्योर वो बंदा होता है जो इनोवेटिव चीजें, इनोवेशन के बारे में सोचता है, जो रिस्क लेने की क्या रखता है, कैपेसिटी रखता है, समथिंग न्यू ट्राई करता है, समथिंग नया लेके आता है। Are getting my point? Something कुछ नया लेके आ रहा है मार्केट में। एक नॉर्मल बिजनेसमैन और एक एंटरप्रेन्योर में ये सबसे बड़ा फर्क होता है। एंटरप्रेन्योर are the person जो इनोवेशन के ऊपर बात करते हैं, इनोवेटिव चीजें लेके आते हैं, जो रिस्क लेने की कैपेसिटी रखती है। देखो रिस्क लेना इसका मतलब ये नहीं होगा कि तुम एंटरप्रेन्योर बन गए। आजकल तो नया ही निकला है, बोले रिस्क लेना जीवन में बहुत जरूरी है, बोले तो इसलिए हम रिस्क लेंगे, हम ऐसा रिस्क लेंगे, बोले हम सौ हंड्रेडवीं मंजिल पे जाएंगे और वहां जाके खड़े रहेंगे एक पैर से ऐसा लटकते हुए, अबे गिर जाएगा, हवा भी चली ना तो नीचे गिर जाएगा, हड्डी भी नहीं मिलेंगी। नहीं समझा डायलॉग ही नहीं समझा आपस से। आज रिस्क लेने का मतलब ये नहीं है कि तुम हंड्रेड फ्लोर पे जाके एकदम ऊपर खड़े हो जाओ एक पैर से ऐसे लटकते हुए बिना अपने आप को रस्सी बांधे। अबे रिस्क का मतलब होता है कैलकुलेटिव रिस्क। हाँ रिस्क लेना जरूरी है, but that should be always calculative. और कैलकुलेटिव नहीं भी है तो ऐसी चीजों में रिस्क ली जाए, ऐसी रिस्क ली जाए जो एक्चुअली में वर्थ it है। रिस्क का मतलब ये नहीं होता है भाई कि अभी पढ़ाई वढ़ाई छोड़ के आज से ही धंधा चालू कर दो, है? पहले पढ़ लो, लिख लो, नॉलेज आ जाए, उसके बाद बिजनेस चालू करना, तब रिस्क लेना पूरा आएगा। सो खैर पॉइंट आता है कि इनोवेशन रिस्क और समथिंग न्यू जो बंदा करता है, ये पॉइंट डिफरेंट, डिफर करते हैं एक एंटरप्रेन्योर को और एक नॉर्मल बिजनेसमैन से। यहाँ पे तुमने देखा उसने कुछ नया ही बना दिया बंदे ने, उसका नाम चेंज कर दिया, something innovative, something new. Risk लेके देखा कि बिकेगा नहीं बिकेगा मालूम नहीं था, नहीं तो वर्जिन मेलन कोई पिएगा नहीं पिएगा क्या मालूम किसको।
रिस्क है। तरबूज दस रुपए का लेके बीस रुपए में इजीली बिक जाएगा, काट के चाट वाट बना के इजीली पचास में ही बिक जाएगा, जूस सौ रुपए में बिक जाएगा बना के, लेकिन ये वर्जिन मेलन साढ़े चार सौ रुपए में बिकेगा या नहीं बिकेगा? रिस्क तो है भाई, इनोवेशन भी है, समथिंग न्यू भी ट्राई किया। सो, एक नॉर्मल बिजनेसमैन एंटरप्रेन्योर से इस तरीके से क्या करता है, डिफर करता है। और आज की तारीख में हमारी कंट्री को एंटरप्रेन्योर की जरूरत है, बिजनेसमैन की जरूरत है, लेकिन उससे ज्यादा हमारी कंट्री को आज की तारीख में एंटरप्रेन्योर की जरूरत है। आपको अगर मजाक लग रही होंगी मेरी बात, आपको लग रहा होगा सर ऐसा कौन सा एग्जाम्पल ले रहे, मस्ती मजाक कर रहे, तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं। आप सभी वो शार्क टैंक इंडिया देखते होंगे, आप सभी लोग वो शार्क टैंक इंडिया देखते होंगे, ठीक है ना। उसमें एक अनुपम मित्तल करके आदमी आता है, वो हीरो वीरो था, पता कोई कोई पिक्चरों में आया है, वो हीरो हीरो का काम भी करा है उसने, साइड एक्टर वगैरह था, उसकी बीबी भी पिक्चरों में आ चुकी है। खैर वो छोड़ो, अनुपम मित्तल क्या खोला उसने, शादी डॉट कॉम। क्या करवाता क्या है एक्चुअली में शादी डॉट कॉम में होता क्या है? लड़का लड़की को मिलाया जाता है, लड़का लड़की को देखता है, लड़का लड़की को पसंद आ जाता है, लड़की लड़के को पसंद करती है, दोनों आपस में बातचीत करते हैं और शादी कर लेते हैं। बहुत फेमस हुआ। तो पंडित जी भी तो पहले यही काम करते थे और आज भी पंडित जी यही काम करते हैं। जो लोग पंडित जी वगैरह होते हैं वो क्या करते हैं, वो घर पे लेके जाते हैं लड़कियों के फोटोज, और इधर लड़, लड़कियों के घर पे लेके जाते हैं लड़कों के फोटोज, और वहां पे जाके दिखाते हैं ये देखो ये लड़का अभी यहाँ से, ये लड़के ने अभी कंपनी सेक्रेटरी बना है, ये नया नया कंपनी सेक्रेटरी बना है, बहुत बढ़िया पैकेज है इसका, बहुत टैलेंटेड है, तुम्हारी बिटिया को खुश रखेगा, ये तो बता रहे वो भी जाके, यही वहां पे उसने लिख के दे दिया। फर्क क्या है? फर्क है टेक्नोलॉजी का, इनोवेशन का। पंडित जी ये समझ ही नहीं पा रहे थे बात को कि पंडित जी चाह चाह के भी दिन महीने भरे में तीन रिश्ते करा देंगे, चप्पल खिंच जाएंगे उनकी रिश्ते कराते कराते, लेकिन तीन से चार रिश्ते के ऊपर वो करा नहीं पाएंगे। मतलब एक्सपेंशन पंडित जी का पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पंडित जी खुद जाते हैं, एक एक डेटा एक्सप्लेन करते हैं। अनुपम मित्तल खुद नहीं जाता है, उसने शादी डॉट कॉम पे बोला तुम अपना फोटो लगाओ, नीचे अपना बायोडाटा डालो, खत्म बात। पंडित जी ज्यादा में ज्यादा तुम्हारे शहर की लड़की तुम्हारे लिए ढूंढ के लेके आएंगे, ये लड़का तुम्हारे शहर का गांव का ढूंढ के लेके आएंगे। अनुपम मित्तल तुम्हारे लिए पूरे इंडिया से लड़के लड़कियां लेके आता है ढूंढ के, बोले ये देखो दिल्ली वाले को मद्रास वाली लड़की पसंद आ गई, दिल्ली का पंजाबी मुंडा है, मद्रास की उसको लड़की पसंद आ गई, या मद्रास वाली लड़की को दिल्ली वाला लड़का पसंद आ गया, नॉर्थ और साउथ को मिला दिया, two states. Are getting my point? Pandit ji mummy papa के पास फोटो लेके जाते थे, पंडित जी भूल गए थे जमाना चेंज हो गया है, आजकल पहले बच्चों से पूछना पड़ता है शादी करेगा क्या ये नहीं करेगा। अनुपम मित्तल बच्चे को ही बोलता है तू ही अपलोड कर बोले अपनी फोटो। तो फर्क क्या है? धंधा तो वही है, धंधा वही है, बट तरीका अलग है, इनोवेशन है, रिस्क है। अनुपम मित्तल को भी डाउट लगाऊंगा चलेगा कि नहीं चलेगा। ऑनलाइन कौन शादी करता है? ऑनलाइन लड़का देख के कोई शादी कर लेगा? हम अपनी बिटिया को ऑनलाइन देख के लड़के को ब्याह देंगे? ऐसे कैसे ब्याह देंगे हम? ऑनलाइन फोटो देखिए, ऑनलाइन में तो गड़बड़ भी होती है, पर आजकल हो रहा है। अब मेरे घर के पास का किस्सा है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं। एक लड़का है थर्टी सेवन ईयर्स का, इतने साल तो शादी नहीं हुई, शादी भी एक बार उनकी बेचारी की टूट गई थी कारणवश। शादी डॉट कॉम से लड़की ढूंढ के लेके, एकदम बढ़िया जिंदगी सुधर गई उसकी। So this is the things. So what government wants, try to understand. मेरा यहाँ पे डिस्कशन में स्टार्टअप स्टार्ट नहीं करने आया हूँ, और ना यहाँ पे मेरा डिस्कशन, अ, अ, क्या बोलते हैं, अ, तुम्हारे को एंटरप्रेन्योर बनाने का है। तुम बनो, मैं तो प्रोत्साहन करता हूँ, लेकिन what is the discussion? Government क्या चाहती है? गवर्नमेंट चाहती है कि दिस टाइप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स हमारी कंट्री में और आए, क्योंकि जितने ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स हमारी कंट्री में आएंगे, जितने ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स हमारी कंट्री में बनेंगे, ठीक है ना, उतना ज्यादा हमारी कंट्री में काम बढ़ेगा। आज अमेरिका वर्ल्ड पावर क्यों है? उसके अंदर कहीं ना कहीं उसकी इकोनॉमी का भी हिस्सा है, क्योंकि वर्ल्ड के अंदर आज अमेरिका सबसे पैसे वाली कम कंट्री है ऑलमोस्ट। क्यों? आज तुम नाम लो ना, सिर्फ बड़ी बड़ी कंपनीज के तुम नाम लो, मैं तुमको बताता हूँ वो यूएस का पार्ट है। Apple US, Microsoft US, Google US, YouTube खैर उसका ही पार्ट है US, Facebook US, Tesla US, PayPal Tesla एक ही है समझ लो, यूएस। तुम नाम लो ना और बोलो। वॉरेन बुफेट यूएस का है, खैर वो तो इन्वेस्टर है, एक अलग पॉइंट हो गया। अमेजॉन यूएस, वॉलमार्ट यूएस। क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत टाइम पहले से ही एंटरप्रेन्योर्स को क्या किया जा रहा है, प्रमोट किया जा रहा है। वहां पे जब बच्चा पैदा होता है ना, तो मम्मी पापा झूले में हिलाते हुए ऐसा नहीं बोलते झूला हिलाते हिलाते कि हमारा लड़का, हमारा लड़का इंजीनियर बनेगा, बड़ी गारमेंट की जॉब लेगा, हमारा लड़का एक डॉक्टर बनेगा, हमारा, हमारा लड़का सीएस बनेगा, सीए बनेगा।
वहां बोलते तुमको जो बनना है बनो, तो बच्चे वहां पे बनते हैं एंटरप्रेन्योर्स, अपने हिसाब से काम करते हैं, अपने हिसाब से रिस्क लेते हैं। हमारे यहाँ तो भाई सिंपल उसूल है, बड़े होके क्या करूंगे, बड़ी कंपनी में जॉब करूं, कंपनी खोलूंगा ही नहीं, बड़ी कंपनी में जॉब करूं। समझ में आई बात? सो गवर्नमेंट वांट्स की मेंटालिटी चेंज हो, इसलिए गवर्नमेंट ना एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट कर रही है, इसीलिए गवर्नमेंट एंटरप्रेन्योर्स को क्या कर रही है, सपोर्ट कर रही है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? इसलिए गवर्नमेंट जो है वो एंटरप्रेन्योर्स को क्या कर रही है, सपोर्ट। और नालायक तुम लाइक नहीं करते, एक बताओ, हम जैसे एंटरप्रेन्योर्स को तुम सपोर्ट नहीं करते, तुम इतने नालायक हो बताओ। या तुम्हारा भाई गला फाड़ फाड़ के देखो गला बैठा है तुम्हारे भाई का, फिर भी तुम्हारे को समझा रहा है, और तुम ना कमेंट करके जाओगे आज, और ना तुम यहाँ पे वो करते हो लाइक। बहुत बुरा लगता है अंदर से हमको। बच्चे बोल रहे सर आपने एक एग्जाम्पल दिए थे पहले सूरज पकौड़े वाले की गैंग। आओ भाई, अखिल शुक्ला इतना नालायक है, वो बोलता है अरे सर आपकी शादी में लगता है ऐसा हुआ है कि पंडित जी ने आके बोले देखो लड़का सीए है, सीएस भी कर रहा था, हाँ, और बहुत पैसा है इसके पास। नालायक, मेरी लव मैरिज है पहली बात तो, मेरी वाइफ खुद एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, ठीक है ना, तो शी इज इक्वली क्वालिफाइड। खैर सो मुद्दे पे आते हैं। सो ये सब चीजें अब जो गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट चाहती है कि एंटरप्रेन्योर्स को बढ़ावा मिले, इसीलिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं। ये इतना बड़ा मैंने जो एक्सप्लेनेशन दिया ना ये लाइन को लेके कि भाई ये क्यों गवर्नमेंट बढ़ा रही है, तो गवर्नमेंट चाहती है कि एंटरप्रेन्योर्स बढ़े, इसीलिए गवर्नमेंट ने अलग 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 बहुत सारी स्कीम्स और इनिशिएटिव हमारी कंट्री के अंदर क्या करके आए, लेके आए। उसको बोला जाता है government nowadays want foster entrepreneurship, strengthen entrepreneurship. Government of India चाहती है कि वो एंटरप्रेन्योरशिप को क्या करे, मजबूत करे, स्ट्रेंथन करे, इसीलिए वो एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर लिए उन्होंने बहुत ज्यादा क्या लेके आई है, स्कीम्स लेके आई है। सो स्टडी क्या करना है ये हमारे को फर्स्ट टॉपिक के अंदर, सर फर्स्ट टॉपिक के अंदर हमको स्टडी करना है अबाउट द स्कीम्स, ठीक है ना, अबाउट द स्कीम्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लेके आई है फॉर द एंटरप्रेन्योर्स, ताकि एंटरप्रेन्योर हमारी एंटरप्रेन्योरशिप हमारी कंट्री के अंदर क्या हो, बढ़े, उसको और क्या मिले, बढ़ावा मिले। Are getting my point? So entrepreneurship को क्योंकि और बढ़ावा मिले, ये गवर्नमेंट का एक सिंपल सा क्या है, मेन इंटेंशन है। क्लियर? ये तुम नालायक हो सबके सब फालतू की बातें लेके बैठे हो। हाँ तुम्हारा मूड क्या, हाँ नालायक पढ़ाई छोड़ के सर मालूम है तुमको आता है ऐसा लग रहा है, नालायक हो तुम लोग, चलो पढ़ाई करो।
चलो मुद्दे पे आते हैं। सो, सबसे पहली स्कीम के बारे में हमको स्टडी करना है मेक इन इंडिया इनिशिएटिव, ठीक है ना, मेक इन इंडिया इनिशिएटिव। सबसे पहली स्कीम जो गवर्नमेंट जिसके ऊपर बहुत ज्यादा फोकस कर रही है वो है मेक इन इंडिया। देखो यार, गवर्नमेंट का एक सिंपल सा उसूल है, आप समझो वर्ल्ड लेवल के एंगल से कि हमारी कंट्री में मेक इन इंडिया को बढ़ावा देना क्यों जरूरी है। मेक इन इंडिया मतलब तुमको इंडिया में माल बनाओ, इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को मजबूत करो, इंडिया में गुड्स बनाओ। हम पहले पढ़ते थे ना made in Japan, made in China, हम चाहते हैं कि भाई मेक इन इंडिया हो, ये मेड इन इंडिया माना जाए, इंडिया में माल बनाया जाए। हम क्यों बाहर का माल यूज करें, हमको क्या जरूरत है बाहर का माल यूज करने की, जब हमारी कंट्री के अंदर इतनी पोटेंशियल है, इतनी पावर है कि हम अपनी कंट्री के अंदर ही क्या कर सकते हैं, गुड्स मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। सर आप सोच के देखो गवर्नमेंट मेक इन इंडिया को क्यों बढ़ावा देना चाहती है। सर उसका सिंपल सा और सबसे बड़ा रीजन है, गवर्नमेंट को ये बात मालूम है कि हमारी कंट्री के अंदर लेबर फोर्स बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। हमारे गवर्नमेंट को ये मालूम है कि हमारी कंट्री के अंदर लेबर फोर्स क्या है, बहुत ज्यादा है। लेबर फोर्स ज्यादा है का मतलब ये हो गया भाई साहब, हमारी कंट्री के अंदर पब्लिक बहुत है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। देखो वर्ल्ड में ना मैन्युफैक्चरिंग दो कंट्रीज के अंदर बहुत ज्यादा ग्रो हो सकती है, उसका कारण है क्योंकि वहां की कंट्री की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। एक है चाइना, दूसरा है इंडिया। तो चाइना में तो ऑलरेडी चाइना जो है वो ऑलरेडी मैन्युफैक्चरिंग हब है वर्ल्ड, वर्ल्ड के अंदर, ये फैक्ट है एक्चुअली। हाँ वो चीनी चैप्टर अपने को पसंद नहीं आते, लेकिन छोड़ो क्या कर सकते वो है एक्चुअली में वहां पे आज भी वर्ल्ड का मैन्युफैक्चरिंग हब चाइना ही है। है, जब भी कोई कंट्री को अगर मैन्युफैक्चरिंग करने की बारी आती है, वो सोचता है कि अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहाँ डाले। बड़ी बड़ी कंट्रीज वर्ल्ड के अंदर, ये बड़ी बड़ी कंपनीज वर्ल्ड के अंदर ये सोचती है कि अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहाँ डाले, तो सबसे पहले उनके दिमाग में आता है चाइना, क्योंकि वहां पे उतनी फैसिलिटीज और वो चीजें प्रोवाइड वहां की गवर्नमेंट कर रही है। सो इंडियन गवर्नमेंट बोलती है भाई हम भी कर रहे हैं ना, क्या दिक्कत है, आप आओ और हमारी कंट्री में आके क्या करो, मैन्युफैक्चरिंग करो। और देखो दूसरा फायदा ये भी है कि माल हमारी कंट्री में बिकता भी है। आप समझ ही नहीं रहे, ये जो बड़ी बड़ी कंपनी, विदेशी कंपनियां हैं, ठीक है ना, ये विदेशों में माल बनाती है, अलग अलग देशों में माल बनाती है और बेचने के लिए इंडिया आ जाती है, मुंह उठा के इंडिया में माल बेचती है, है ना। पैसे तुम इंडिया से कमाओगे माल बेच के, बनाओगे तुम दूसरी कंट्री में। मोदी जी बोले हैं कि पगला समझे हो हमको, तुम बनाओगे दूसरी कंट्री में, ऐसा नहीं चलेगा मित्रों, ना ना ऐसा नहीं चलेगा मित्रों। मित्रों तुमको इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग करनी पड़ेगी मित्रों, तुम इंडिया में बनाओ मित्रों, तुमको कहां चाहिए, जगह चाहिए, जगह हम देंगे मित्रों। तुमको कहां चाहिए, बेनिफिट चाहिए, हम देंगे बेनिफिट मित्रों, बट तुम मेक इन इंडिया में बनाओ। सो पॉइंट इज दैट कि business is from across the globe, globe world, not merely America, considered make in India as a breakthrough policy. Breakthrough policy मतलब एक successful policy of new India. Breakthrough policy का मतलब होता है एक सक्सेसफुल पॉलिसी इंडिया के लिए ये मानी जाएंगी। ये भाई ये लोग ना पढ़ाई छोड़ के फालतू की बातें कर रहे हैं। ओ भाई पढ़ाई कर लो मेरे, पढ़ाई करो नालायक, है ना। अपन सी एस ई टी पास हो जाते हैं, अपन उसके बाद एकदम लंबा चौड़ा डिस्कशन करेंगे इसके ऊपर, ठीक है ना। मैरिज वैरेज के ऊपर शादी डॉट कॉम, शादी डॉट कॉम का कंपटीशन खोल देंगे अपन। अभी पढ़ाई करेंगे। सो पॉइंट क्या आता है? पॉइंट आता है कि बिजनेसेस, मतलब वर्ल्ड की जो बिजनेसेस है अक्रॉस द ग्लोब, वो समझते हैं कि भाई ये जो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव है ये क्या है, एक ब्रेक थ्रू पॉलिसी न्यू इंडिया की। मतलब न्यू इंडिया को बनाने के लिए एक बहुत सक्सेसफुल पॉलिसी है। ब्रेक थ्रू मतलब एक सक्सेसफुल पॉलिसी है जो कि गवर्नमेंट ने लॉन्च करी थी इंडिया में, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च करी थी ये पॉलिसी को इन 2014, ठीक है ना। जैसे ही मोदी गवर्नमेंट पावर में आई, आते बराबर मोदी गवर्नमेंट पावर में आते बराबर उन्होंने ये स्कीम को क्या कर दिया, लॉन्च कर दिया, क्योंकि मोदी जी का विजन ही है कि भाई साहब हम मेक इन इंडिया को इंडिया में क्या कराना चाहते हैं, बहुत बढ़ावा देना चाहते हैं। समझ में आई बात? सो गवर्नमेंट के लिए इसमें तीन चार क्वेश्चन बन जाते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें पूछ लेंगे वो कि businesses from across the globe and not merely in America consider make in India as fill in the blanks policy for new India, as fill in the blanks policy for India, breakthrough policy. कब लॉन्च हुई थी make through make in India? 2014 में, सितंबर 2014 में, after Modi government came into power. ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को एक नेशनल प्रोग्राम के तहत बनाया गया है। It is a national programme. Make in India को एक नेशनल प्रोग्राम बनाया गया है और उसका एम पता है क्या है मेक इन इंडिया का? Aim that transforming India as a global manufacturing hub. मतलब गवर्नमेंट ये चाहती है कि इंडिया को गवर्नमेंट एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब के तौर पे क्या करे, क्रिएट करे, एक ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब। सर ध्यान से सुनना, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब का मतलब ये होता है कि भाई तुम पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी बैठे हो, कोई भी कंट्री में बैठे हो, तुम्हारे दिमाग में अगर ये बात आती है कि तुमको अपनी कंपनी डालनी है, ठीक है ना, तुमको अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डालना है, तो वो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट तुम डालने के लिए तुम्हारे दिमाग में सबसे पहला ऑप्शन आना चाहिए इंडिया। मतलब जिसको भी अगर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डालना है तो उसका पहले दिमाग में पॉइंट आना चाहिए इंडिया। नालायक है योगिता। खैर सर, तो मैन्युफैक्चरिंग हब जो है वो बनाने की बात कही गई है मोदी जी ने। मतलब मोदी जी चाहते हैं कि, मोदी जी बोलते हैं कि मित्रों ये जो पॉलिसी है मित्रों, इनको हम मैन्यु-, इसके वजह से इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बना देंगे। ये चाइना चूना जो है, ठीक है ना, ये सिर्फ चूना वूना मारने के काम के रह जाएंगे बस। चाइना चूना जो है सिर्फ चूना मारने के काम के रह जाएंगे बस, समझ रहे हो बात। और सारा मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे आ जाएंगे, इंडस्ट्रीज इंडिया में शिफ्ट हो जाएंगी। ये मोदी जी का इंटेंशन है। सो मोदी जी पता है इसके लिए क्या कर रहे हैं, local as well as, Modi ji इसके लिए local as well as foreign से अलग अलग प्रपोजल्स मंगा रहे हैं 25 की एरियाज में। तो पेपर में पूछ सकते हैं कि हाउ मेनी की एरियाज के अंदर ये प्रपोजल्स मंगाए जा रहे हैं। तो 25 की एरियाज जो है ठीक है। So as a national programme Modi ji जो है उसको ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना चाहते हैं इंडिया को। और उसके लिए पता है मोदी जी क्या कर रहे हैं? उसके लिए मोदी जी ने बोला है, मोदी गवर्नमेंट ने बोला है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला है कि हम India as well as foreign के कॉर्पोरेट हाउसेज जो है, बड़े बड़े जो इंडिया के कॉर्पोरेट हाउसेज है, टाटा, अंबानी, बिरला, अदानी, ठीक है ना, और भी जो लोग हैं इनको, और जो भी बाकी लोग हैं, ठीक है ना, जो भी इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं उनसे हम प्रपोजल्स इन्वाइट कर रहे हैं ये 25 की एरियाज में। सर ये तो 25 नहीं है, तो 12 ही है। अरे नालायक, यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे दिया हुआ है, हमको इसमें से याद नहीं करना। 25 के 25 एरियाज नहीं दिए हुए यहाँ पे मॉडल में प्रिंट करके, सिर्फ कुछ उसमें से एग्जाम्पल के लिए दिए हुए एरियाज कि गवर्नमेंट चाह रही है कि केमिकल इंडस्ट्री को बढ़ावा मिले, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को बढ़ावा मिले, लेदर इंडस्ट्री, वेलनेस, यहाँ पे automobile, pharmaceutical, tourism, railways, aviation, hospitality, infrastructure, ये सारे 25 की एरियाज है जिसमें लोग आके पैसा क्या करे, इन्वेस्ट करे, ठीक है ना, और यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में करे। जैसे अभी आपको एक बात पता भी होगी, टेस्ला के साथ भी बातचीत चल रही थी इंडियन गवर्नमेंट की, वो पता नहीं कुछ कारणवश अभी रुकी हुई है, ठीक है ना। टेस्ला वाला कुछ ज़्यादा डिमांड कर रहा है, टेस्ला वाले के आंग में आ गई है और कुछ नहीं, टेस्ला वाला कुछ ज़्यादा डिमांड कर रहा है, इस वजह से वो पॉइंट रुका हुआ है। नहीं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तो बोल रही है टेस्ला को आ तो इंडिया में माल बना, कोई दिक्कत नहीं। टेस्ला वाला बोले हम पहले चेक करेंगे तुम्हारे इंडिया में माल बना के। मोदी गवर्नमेंट बोली चल निकल आम के नीचे दो दूंगी, तेरे को जरूरत पड़ेगी, बोले हमारी, हमारे को नहीं पड़ने वाली तेरी, तेरे टेस्ला जैसी कई कंपनी यहाँ पे आ जाएंगी बोले। समझ में आई बात? सर ये सर आप बोलोगे सर आपने तो ऑलमोस्ट सभी यहाँ पे हाईलाइट कर दिया, नाला ये सब इंपॉर्टेंट है इसीलिए, ठीक है। सो सर ये स्कीम्स के नाम ये याद करने के कौन से एरियाज में नहीं, हमारे को एरियाज के नाम याद नहीं रखने, एक दो बार आपने रीड आउट कर लिया that is sufficient, ठीक है ना। वो एरिया के नाम नहीं पूछ सकता पेपर में। और यहाँ पे 25 की जगह 12 ही दिया हुआ है क्योंकि मॉडल में भी 12 ही दिया हुआ है, ठीक है ना, तो इसीलिए 12 दिया हुआ है। मेरा यहाँ पे और कोई इंटेंशन नहीं था। With this scheme the government has increase FDI limit, foreign direct investment limit, FDI की जो लिमिट है वो भी गवर्नमेंट ने इंक्रीज कर दी। सर एफडीआई की लिमिट का मतलब क्या होता है? सर एफडीआई की लिमिट का सिंपल सा मतलब होता है जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है वो भी अपने प्लांट मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में आके कर सकते हैं। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि जब मैं कोई बिजनेस ओपन कर रहा हूँ, खुद से मैं अगर कोई बिजनेस ओपन कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो मैं उसमें डायरेक्टली इन्वेस्ट करता हूँ। अब ये फॉरेन के लोग हैं ना, पहले इनको अलाउड बहुत कम है पहली बात तो, यानी इन लोगों को गवर्नमेंट क्या बोलती है, हमेशा गवर्नमेंट बोलती है कि हेलो हेलो ए आगे अपन वापस आगे, वापस आगे अपन, अपन जाते नहीं भाई, अपन मुक्कू की ऐसी की तैसी, बहुत भाई भाई बोल दिया अपन ने मुक्कू को, अब मुक्कू की जगह अपन दूसरा लगाएंगे अब। और सबको बुला वापस, चालू हो गया बोलना मास्टर आ गया बोलना वापस से। तुमने लाइक कम करे ना आज, इसीलिए ऐसा हो रहा है। आ जाओ चलो वापस बुलाओ सबको वापस से, शायद बीच में अटक गया था, कुछ इशू हो रहा था, पता नहीं क्या था।
अरे अजय पहाड़ माऊ मालूम है भाऊ मला। चलो आ जाओ गाइस फटाफट फटाफट। चलिए सो आगे हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, कंटिन्यू करते हैं, सबको बुला लो एक बार वापस से, और जो लाइक नहीं कराऊंगा उन लोग लाइक कर लीजिए। अरे अजय पहाड़, मैं समझ गया भाई आपकी बात दिल से, यहाँ पे कोई टाइम वेस्ट नहीं कर रहा है किसी का भाई। मेरे को मेरे प्यारे बच्चे को मालूम है जो हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है ना। सवेरे से देखो यही क्लास चल रही है ऐसी कंटिन्यू। अब ऐसा बीच बीच में एक आधी बार कभी एक आधी छोटा मोटा इस बात है, एक आधी बार ही होता है ये। चलो आ जाओ, वो भी कैसा है ना, मैं ब्रेक ब्रेक देता नहीं ना तुम्हारे को, इसीलिए ब्रेक आ जाता है एक आधे मिनट का बीच में। चलिए सो एफडीआई की लिमिट भी गवर्नमेंट ने क्या कर दी, इंक्रीज कर दी। यानी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एफडीआई की लिमिट क्या कर दी, इंक्रीज। हम एग्जांपल डिस्कस कर रहे थे मारुति सुजुकी का। आपको पता है मारुति सुजुकी है, ठीक है ना, जिसमें मारुति जो है वो इंडिया की कंपनी है और जो सुजुकी है ना वो जापान की कंपनी है। समझ में आई बात? अब सुजुकी जो कंपनी है जापान की, उसको इंडिया में पै-, अ, मैंने ऑटोमोबाइल कार बेचनी थी। पहले अलाउड ही नहीं था ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर, पहले अलाउड ही नहीं था कि कोई फॉरेन की कंपनी इंडिया में आके हंड्रेड मतलब खुद के नाम से अकेले, खुद अकेले के दम पे क्या करे, ऑटोमोबाइल सेक्टर में मैन्युफैक्चरिंग करे। अलाउड ही नहीं था पहले, ये गवर्नमेंट ने अलाउड ही नहीं किया हुआ था। इसीलिए मजबूरन वो सुजुकी को इंडिया के मारुति के साथ क्या करना पड़ा था, टाई अप करना पड़ा था। इंडिया को सुजुकी, अ, म-, सुजुकी को जापान वाले को इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डालना था, तो उसको इंडिया के मारुति वाले के साथ क्या करना पड़ा था, टाई अप करना पड़ा था। और अंदर की बात पता है कि मारुति कंपनी गवर्नमेंट की ही है, आप सर्च कर सकते हो गूगल पे जाके, समझ में, गवर्नमेंट की ही रिलेटेड कंपनी है। तो पॉइंट ये था कि पहले कैसा था कि बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस थे कि कोई फॉरेन वाला बंदा इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट नहीं डाल सकता, डालेगा भी तो उसके अंदर ये ये रिक्वायरमेंट है, वो वो रिक्वायरमेंट है, उसकी एफडीआई की लिमिट इतनी है। बट अब गवर्नमेंट ने क्या कर दी है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की जो लिमिट है, गवर्नमेंट ने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की जो लिमिट है उसको क्या कर दी, बढ़ा दी। हाँ, जैसे हीरो और होंडा, अब तुमने देखी हीरो अलग होंडा अलग, होंडा अपने अलग कंपनी चला रहा है, हीरो अलग हो गया, क्योंकि धीरे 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 गवर्नमेंट ने इसमें एफडीआई की लिमिट वगैरह क्या कर दिया, बढ़ा दी है। Are you getting my point? तो गवर्नमेंट चाह रही है कि ज्यादा से ज्यादा फॉरेन के लोग इंडिया में आके अपना बिजनेस क्या करे, सेटअप करे, बिजनेस डाले। Clear? It has an established and अच्छा, गवर्नमेंट ने मजे की बात पता है आपको क्या करा, गवर्नमेंट ने इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर भी बनाया। इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर का मतलब क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये मेक इन इंडिया के लिए जो फॉरेन के लोग आते हैं, इन फॉरेन के लोगों के लिए एक इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर चालू कर दिया। ये फैसिलिटेशन सेंटर क्या है? ये फैसिलिटेशन सेंटर का मतलब होता है भाई साहब कि जो फॉरेन के लोग इंडिया में आते हैं, अब उनको तो मालूम नहीं है ना कि इंडिया में कौन सी जगह पे उनका काम अच्छे से होगा, ठीक है ना, कौन सी ज्यादा अच्छी जगह है जहां पे वो अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डाल देंगे। मतलब उनको नहीं पता ना भाई कि कौन सी जगह अच्छी है जहां पे वो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डाल देंगे। कान खोल के सुनो ये बात, ठीक है ना, उनको नहीं पता ना ये बात कि कौन सी अच्छी जगह है जहां पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डाल दिया जाए, किस बंदे को अपना पार्टनर बनाया जाए, कैसे पता करेंगे। सो गवर्नमेंट ने क्या करा, एक आईएफसी बनाया, इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर। ये इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर के अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये हेल्प करती है, जो फॉरेन के इन्वेस्टर्स आते हैं उनको हेल्प करती है to locate partners and sites. मतलब उनको पार्टनर्स ढूंढने में और साइट्स कहां पे वो लोग अपना फैक्ट्री डाल सकते हैं, कहां पे प्लांट सेटअप कर सकते हैं, उसके लिए वो क्या करती है, हेल्प करती है। समझ में आ रही बात? तो अब क्या एक बार मैं रिवाइज कराता हूं। अच्छा, इसकी वजह से डोमेस्टिक कंपनीज को भी गवर्नमेंट ने कुछ बहुत सारे बहुत सारे फायदे दिए हैं, ठीक है ना। और मोदी जी ने इसके बाद एक स्टैंड अप इंडिया स्कीम भी लॉन्च करी, जो स्टैंड अप इंडिया हम नीचे में पढ़ने वाले हैं अभी, टेंशन मत लो, ठीक है ना, उसको हम नीचे में पढ़ने वाले। लेकिन एक बार हम पूरी स्कीम को वापस से रिवाइज कर लेते हैं, मेरे साथ क्विकली रिवीजन करेंगे। सर मेक इन इंडिया क्या है? सर ब्रेक थ्रू पॉलिसी है, पेपर में आ सकता है। सर मेक इन इंडिया जो है वो इंडिया के लिए एक ब्रेक थ्रू पॉलिसी साबित हो सकती है फॉर न्यू इंडिया, मतलब एक successful policy. Make in India जो है, मेक इन इंडिया के अंदर कितने की एरियाज है, गवर्नमेंट ने कितने की एरियाज में इनवाइट किया है? सर 25 की एरियाज के अंदर गवर्नमेंट ने क्या किया है, इनवाइट किया है लोगों को, आओ और अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट क्या करो, सेटअप करो। तो पेपर में पूछ सकते हैं कितने की एरियाज है। सर कब ये मेक इन इंडिया स्कीम को बनाया गया था? सर 2014 में मेक इन इंडिया स्कीम को क्या करा गया था, बनाया गया था। इसके लिए गवर्नमेंट ने एफडीआई की लिमिट भी इंक्रीज कर दी है और उसके साथ साथ इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर भी क्या कर दी है, बना दी है। समझ में आई बात? उसके लिए इन्वेस्टर फैसिलिटेशन सेंटर भी क्या कर दिए, बना दी है। अरे गाटेड और नॉट गाटेड, क्लियर? सर आपने दिमाग में बैठा दिया, याद हो गया क्या? अच्छा मेक इन इंडिया क्या उसका नेशनल प्रोग्राम के तहत काम कर रहा है, उसका मेन एम क्या है? मेरे को चैट में चाहिए what is the main aim of make in India. मेरे को चैट में सब लोगों से चाहिए लिख के what is the main aim of make in India. Make in India का मेन एम क्या है? नहीं निशांत, कन्हैया निशांत 15% ऐसा कुछ नहीं है, अलग अलग केसेस में अलग अलग है, अलग अलग सेक्टर में एफडीआई लिमिट अलग अलग होती है। मेरे को चैट में बता दो मेक इन इंडिया का एम क्या है, तभी मैं आगे बढ़ूंगा, नहीं तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगा अभी। तुमने अगर सही बताया तो आगे बढ़ जाएंगे। क्या बात है, तुमने सही बता दिया, हम तो बिल्कुल अब आगे बढ़ेंगे। Yes sir, very very good. Make in India का अभी नेशनल तो प्रोग्राम है वो, ठीक है, नेशनल प्रोग्राम के तहत ट्रीट करा जा रहा है। मेक इन इंडिया का मेन एम है इंडिया को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना। क्या है उसका मेन एम? इंडिया को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना। क्लियर? उसके बाद मोदी जी ने 2015 में एड्रेस किया था जब इंडिपेंडेंस डे था तो मोदी जी आए और मोदी जी ने आके इंडिपेंडेंस डे पे अपने भाषण में ये बोला था कि मित्रों, हम तुम्हारे लिए, हम मित्रों, हम हमारी देश की बहनों के लिए एक बहुत अच्छी स्कीम लेके आ रहे हैं मित्रों, ठीक है। तो हम जो मित्रों स्कीम लेके आ रहे हैं उसका नाम है स्टैंड अप इंडिया। तो मोदी जी ने ये बात को एड्रेस किया था 2015 में जो इंडिपेंडेंस डे था, वहां पे मोदी जी ने ये एड्रेस किया था कि वो अपने देश की महिलाओं के लिए प्लस अपनी देश के शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के जो लोग हैं, ठीक है ना, हमारी कंट्री की जो वुमेन्स है उनके लिए, प्लस हमारी कंट्री के अंदर जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं उन लोगों के लिए, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के जो क्या है लोग हैं उन लोगों के लिए गवर्नमेंट एक नई स्कीम लेके आ रही है जिसका नाम है, जिसका नाम गवर्नमेंट ने रखी खड़े हो जाओ इंडिया, मतलब stand up India, stand up comedy नहीं बे, स्टैंड अप इंडिया, खड़े हो जाओ इंडिया। ये स्कीम का क्या रखा गया, नाम रखा गया। दैट मीन्स अपने पैरों पे खड़े हो जाओ, मतलब हमारी कंट्री की जो वुमेन्स है और वुमेन्स के साथ साथ हमारी कंट्री के अंदर, हमारी कंट्री की जो वुमेन्स है, हमारी कंट्री के अंदर वुमेन्स के साथ साथ जो लोग शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को बिलोंग करते हैं, जो लोग किसको बिलोंग करते हैं, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को बिलोंग करते हैं, उन लोगों के लिए मोदी जी ने ये स्कीम को क्या करा, लॉन्च करा। तो बेसिकली आप ये चार्ट बना लेंगे, मोदी जी ने ये स्कीम को किन के लिए लॉन्च करा, मोदी जी ने ये स्कीम को लॉन्च करा दो लोगों के लिए, ठीक है ना। मोदी जी ने ये स्कीम को किन के लिए लॉन्च करा भाई साहब, मोदी जी ने ये स्कीम को लॉन्च करा है इन दो लोगों के लिए। सर ये दो लोग कौन है? सर पहले मोदी जी ने ये स्कीम को लॉन्च करा है स्टैंड अप इंडिया को, एक सेकंड जस्ट, एक सेकंड ना, मोदी जी ने ये स्कीम को जो लॉन्च करा है इन दो लोगों के लिए करा है। सर ये दो लोग कौन है? तो सर ये दो लोग हमारी कंट्री में आते हैं। Stand up India scheme is applicable for womens of our country, womens of all caste, womens of all caste. हमारी कंट्री की जितनी वुमेन्स है सबके लिए ये स्कीम मोदी जी ने क्या करी है, लॉन्च करी है। तो वुमेन्स ऑफ ऑल कास्ट, हमारी कंट्री में जितनी भी वुमेन्स है सब ये स्कीम्स में क्या होती है, कवर होती है। तो सबसे पहले कौन कवर होता है स्कीम के अंदर? वुमन। हमारी कंट्री की जितनी वुमेन्स है वो स्कीम में कवर होती है। उसके साथ साथ हमारी कंट्री में जो भी एससी और एसटी लोग रहते हैं, ठीक है ना, जिन जो कि एससी और एसटी कास्ट के लोग हैं, वो लोगों के लिए भी गवर्नमेंट ने ये स्कीम लेके आई। और वहां पे तो पता है गवर्नमेंट ने इतनी प्यारी बात बोली, गवर्नमेंट ने बोली कि मैन और वुमेन दोनों के लिए है। मतलब तुम एससी एसटी कैटेगरी की अगर बात करोगे तो एससी एसटी कैटेगरी में ये स्कीम जो है मैन और वुमेन दोनों के लिए है, ठीक है ना। नीचे वुमन लिखा है, दिख नहीं रहा होगा तो ये वुमन है। तो ये एससी एसटी पीपल्स में मैन हो या वुमन हो, दोनों के लिए ये स्कीम है, ठीक है ना।
और फॉर अदर कैटेगरीज ऑफ सारी वुमेन्स कवर है। मतलब हमारी कंट्री की 50% जो पॉपुलेशन है दैट मीन्स वुमेन्स, तो वो सारी वुमेन्स इसके अंदर कवर्ड है, पॉइंट नंबर वन। उसके अलावा जो शेड्यूल कास्ट के मेंस भी है वो भी इसके अंदर कवर्ड है। तो कौन कवर्ड नहीं है? तो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के अलावा जो भी और कास्ट है, ओपन, ओबीसी, जो भी अदर कास्ट है, उन कास्ट के मेंस इसके अंदर कवर नहीं है। तो मेरे साथ ये चीज अच्छे से ध्यान में रख लेंगे क्योंकि तुम भूल जाते हो। Womens of all caste and categories plus schedule caste के जो पर्सन पीपल्स है, मतलब चाहे वो मैन हो या वुमेन हो, वो दोनों इसके अंदर कवर्ड है। बट ओपन, ओबीसी और जो अदर कास्ट है उनके मेंस इसके अंदर कवर्ड नहीं है। तो बेसिकली ये स्टैंड अप इंडिया जो है गवर्नमेंट ने लेके आई हमारी कंट्री के वो एंटरप्रेन्योर्स को प्रमोट करने के लिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये स्कीम जो लेके आई, इसका मेन इंटेंशन था टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप। मतलब इसको, इसके अंदर मेन इंटेंशन ही ये था कि एंटरप्रेन्योरशिप जो है उसको प्रमोट किया जाए amongst women and schedule caste and schedule tribes people. तो जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के पीपल होते हैं उनके अंदर एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को क्या करा जाए, प्रमोट करा जाए, ठीक है ना। उसके अंदर नहीं नहीं ओबीसी इसके अंदर कवर्ड नहीं है, मैं क्लियर बोल रहा हूँ। ओबीसी, ओपन, देखो वो, वो याद रखना ज्यादा बेटर नहीं कि कौन कवर नहीं है, ये ज्यादा बेटर याद रखना है कि कौन कवर्ड है, क्योंकि वुमेन्स कवर्ड है सारी कास्ट की, और उसके अलावा जो S C S T peoples है वो केस पे मैन और वुमन दोनों है। अब वुमन ओपन कैटेगरी वाली हो, कास्ट वाली हो, या वुमन ओबीसी की हो, या वुमन एससी एसटी की हो, या वुमन और कोई कास्ट होती होंगी तो उसकी हो, सारी वुमेन्स कवर्ड है, लेकिन एससी एसटी पीपल्स यहाँ पे कवर्ड नहीं है। तो बेसिकली गवर्नमेंट बोलती है कि ये, अ, जो ये स्पेसिफिक जो तबका है हमारी कंट्री के अंदर, ये लोगों को गवर्नमेंट मोटिवेट करना चाहती है ये स्कीम के तहत। ये स्कीम को चला कौन रहा है? तो ये स्कीम को चला रही है हमारी कंट्री में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। ये स्कीम को हमारी कंट्री में कौन चला रहा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जिसके अंदर आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, जिसके अंदर आता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, और उसके अंदर आता है DFS, department of financial services. हमारी कंट्री के अंदर ये स्कीम को रन कौन कर रही है, एंकर्ड कौन कर रही है? एंकर करने का मतलब होता है कौन ये स्कीम को हमारी कंट्री के अंदर चला रही है। तो ये स्कीम को हमारी कंट्री के अंदर चला रही है by the DFS, that means department of financial services. कौन चला रहा है? डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज, ठीक है ना। तो डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज ये स्कीम को क्या कर रही है, रन कर रही है हमारी कंट्री के अंदर, जो कि आती है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आती है, उसके under department of financial services cover होती है। समझ में आई बात? लेकिन मेरे को यार एक याद नहीं आ रहा, मेरे को भूल गया यार, थोड़ा सा याद दिलाते क्या? याद नहीं आ रहा मेरे को, तुम याद दिला सकते क्या? देखो बरा सर, वो सर वो मेरे को मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है ना, ठीक है ना, वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के मिनिस्टर का नाम याद नहीं आ रहा, मेरे को याद ही नहीं आ रहा, पता नहीं क्यों। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है ना, उनके मिनिस्टर का नाम क्या था मेरे को याद नहीं आ रहा। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है उसके मिनिस्टर का नाम याद नहीं आ रहा। बच्चे पूछते हैं एम क्या है, तो भाई एम है ये स्कीम का to promote entrepreneurship among women और schedule caste and schedule tribe peoples. Womens के अंदर वो एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना और शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के पीपल्स के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप को क्या करना, प्रमोट करना। ये मेन इसका क्या है, एम है। डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आती है, डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर, वो स्कीम को क्या कर रही है, कवर कर रही है। लेकिन मेरे एक दिमाग में डाउट आया उड़ते उड़ते, तुम मेरे को याद दिलाओगे क्या? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है उसकी मिनिस्टर का नाम दादी दादी लिख रहे हैं, नालायक पेपर में दादी याद रह जाएगा फिर। निर्मला सीतारमन जी, हाँ अलग बात है, हम उनको दादी बोलते हैं, तो उनके नाम पे ही लाइक कर दो। क्लियर, समझा या नहीं समझा? अब सर ये स्कीम के अंदर गवर्नमेंट क्या कर रही है, हमको कैसे बेनिफिट मिलेगा, बस थोड़ी और बात इंपॉर्टेंट वाली, ठीक है ना। तो ये स्कीम के अंदर गवर्नमेंट क्या कर रही है, इसके अंदर कैसे बेनिफिट मिलेगा सर? सर इसके अंदर बेनिफिट जो मिलेगा वो कैसे मिलेगा सर, जरा बताओ तो हमका। ये स्कीम जो है इसके अंदर बेनिफिट किस तरीके से मिलेगा, किस एंगल में मिलेगा? सर ये स्कीम के अंदर गवर्नमेंट ने बोला हुआ है कि गवर्नमेंट जो वुमन एंटरप्रेन्योर्स है और जो S C S T category के एंटरप्रेन्योर्स है, इन लोगों को लोन प्रोवाइड करेंगी। सर लोन मतलब टेन लाख से लेके एक करोड़ रुपए का लोन ये स्कीम के अंडर क्या करा जाएगा, प्रोवाइड करा जाएगा। ये स्कीम के अंदर क्या प्रोवाइड करा जाएगा, लोन प्रोवाइड करा जाएगा। Are you getting my point? Sir वो लोन के बारे में कैसे लोन दिए जाएगा, क्या है, किस तरीके की स्कीम है, वो सब कुछ सारी की सारी बातें हम कब डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास में। अरे मेक इन इंडिया मतलब इंडिया में बनाओ, मेड इन इंडिया मतलब इंडिया में बना हुआ है, मेड इन इंडिया मतलब ये मोबाइल इंडिया में बना हुआ है, this is called as made in India. Make in India में इंडिया में बनाओ। संदीप रावत नालायक बोलते सर आप भूल गए बादाम खाया करो, कच्चा बादाम तुम लोग मतलब कैसा बात कर रहे हो, कच्चा बादाम कच्चा बादाम करने का यहाँ पे बैठ के, है तुम नालायक हो। चलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अच्छा लगा हो तो बताना भाई, कमेंट करके जरूर बताना। तुम बहुत नालायक हो, तुम पढ़ तो लेते हो पर अपने भाइयों को ये नहीं बताते हो कि अच्छा लगा कि नहीं लगा। लाइक करके जाना, लाइक और कमेंट आए नहीं ना आज।
चलो मिलते हैं guys, bye bye, take care, love you all. बहुत मजा आता है यार आप लोगों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, till then thank you so much. आ जाना नेक्स्ट क्लास में, bye bye guys, love you all. ठीक है, अच्छा अच्छा एक मिनट रुको, यहाँ पे देखो फालतू की बात है, मोदी जी कॉल्ड अस दादू। ये यहाँ पे यहाँ पे कमेंट करके जाते कंजूस लोग, यहाँ पे नहीं करने का। हाँ साग्निक चलेगा, अच्छी चीज है। चलो thank you so much guys, बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ आज। आप लोगों को मजा आया कि नहीं आया बताना जरूर, बट चैट सेक्शन में, यहाँ पे नहीं। ठीक है गाइस, मिलते हैं सब लोगों से, और लाइक वाइक कमेंट जो भी है वो देख लेना आप लोग। मिलते हैं। गाना एक गला यार, तुम्हारी क्लास में गाना नहीं गा पाया, गाऊंगा एक दिन काचा।